Kaise hain aap Sab? I hope आप सब अच्छे होंगे और मज़े में होंगे। और Crypto Market की जहाँ तक बात करते हैं, बिल्कुल मज़े में नहीं है, क्योंकि कल एफओएमसी के मिनट्स आए, उससे पहले भी मार्केट प्रेशर में था और अभी भी कहीं ना कहीं छब्बीस हज़ार सात सौ, आठ सौ, नौ सौ की जो रेंज है वो चल रही है। और आज की जो डेट है वो सीपीआई नंबर की डेट है। आज इवनिंग में सीपीआई नंबर आ जाएंगे, जो भी cpi data आएगा, ठीक है, सबसे पहले आपको हमारे Telegram Channel पे मिलेगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ज्वाइन आप कर सकते हो, ठीक है। सीपीआई नंबर बहुत ज़रूरी है कि इस बार कितना सीपीआई आना चाहिए और कितना नहीं आना चाहिए, उसके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। कितना आएगा तो मार्केट में पंप, कितना आएगा तो डंप। और मार्केट बहुत तेज़ है, आपको पता है, जब नंबर आते हैं तो आ, उससे पहले जो मूवमेंट रहता है, क्योंकि हर हर सिनेरियो को देखना पड़ता है, समझना पड़ता है मार्केट के अंदर, ठीक है। और छब्बीस हज़ार आठ सौ के लेवल हैं बिटकॉइन के इस टाइम पे। और गिरते गिरते हम गिरे भी कैसे हैं, दो सौ तीन सौ डॉलर का डंप आया, फिर दो सौ तीन सौ डॉलर का डंप, ऐसे गिरे हैं हम, ठीक है। कोई ये एकदम से नहीं गिरे हैं। और कितना गिरे हैं, तेरह सौ चौदह सौ डॉलर का डंप आ चुका है, क्योंकि ट्वेंटी एट थाउजेंड डॉलर के तो लेवल चल ही रहे थे बिटकॉइन के। अब सीपीआई नंबर वाला दिन है आज, आज का तो थोड़ा प्रेशर रहेगा मार्केट में और थोड़ा दिख भी रहा है, थोड़ा गेम भी हो सकता है, ठीक है। तो अगर ट्रेड ले रहे हैं तो थोड़ा ध्यान से ट्रेड कीजिएगा और इवनिंग तक वॉलेटिलिटी रहेगी जब तक सीपीआई नंबर रिलीज़ नहीं होते। सबसे पहली अपडेट है सैंडबॉक्स को लेके। Sandbox group announces move into web three through partnership with XDB chain. तो सैंडबॉक्स को लेके मूवमेंट हो रहे हैं, अभी रिसेंटली वेल्स के भी बड़े मूवमेंट हुए हैं। और आ, क्योंकि नवंबर दो हज़ार इक्कीस वो मंथ था जब सैंडबॉक्स मेटावर्स के क्रिप्टो काफ़ी अच्छा पंप हुए थे। क्या इस नवंबर भी वही हिस्ट्री रिपीट होगी, कुछ थोड़ी बहुत होगी या नहीं होगी, ये देखना ज़रूरी है। उससे पहले जो कुछ भी हो रहा है, X D B chain to power Sandbox branded cryptocurrency and to enhance the education sector transition toward web three, है ना। तो आप यूँ समझ लो एक्स डी बी चेन और एक तरह से सैंडबॉक्स की एक पार्टनरशिप हुई है यहाँ पे। तो सबसे पहले पिछली बार का जो सीपीआई नंबर आया था वो थोड़ा सा बढ़ के आया था, अगर आपको याद हो थ्री पॉइंट सेवन परसेंट। ये जो आप ग्रीन में देख रहे हो ना, और जैसा हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि पिछले एक साल से सीपीआई नंबर कम आ रहा है, तो वो बढ़ के आया ज़रूर, लेकिन थोड़ा सा ही बढ़ा, क्योंकि थ्री पॉइंट सिक्स परसेंट तो एक्सपेक्टेड था।
और उससे पहले आया था 3.2 परसेंट, यानी 3 पॉइंट, हर बार देखो 3.3 परसेंट एक्सपेक्टेड था, आया 3.2 परसेंट, रेड में है मतलब कम आया। 3.1 परसेंट एक्सपेक्टेड था 12 जुलाई को, कितना आया 3 परसेंट। फोर पॉइंट वन एक्सपेक्टेड था 13 जून को, कितना आया 4 परसेंट। अब देखो बिल्कुल रेड में चला है। अब थोड़ी सी मूवमेंट बढ़ के आई, कब? सितंबर में थोड़ा सा बढ़ के आया, ज़्यादा नहीं। अगर यही नंबर का गैप होता ना, अगर 4.1 परसेंट होता, 4.5 परसेंट होता, तो मार्केट में हम डंप देखते। जितना गैप ज़्यादा होगा ना, चाहे वो बढ़ने का हो चाहे कम का हो, गैप अगर ज़्यादा होगा बढ़ने का तो मार्केट डंप करेगा, और गैप अगर कम होगा, आ, मतलब गैप अगर ज़्यादा होगा कम होने का, यानी अगर आ, इस बार जो एक्सपेक्टेड है 3.6 परसेंट ही एक्सपेक्टेड है, ठीक है, 3.6 परसेंट से कम आना चाहिए आज का सीपीआई। अगर मान लीजिए 2.9 परसेंट आ जाता है, 2.5 परसेंट आ जाता है, 3.6 परसेंट से बहुत कम हो गया है तो, और अगर इतना नंबर आ गया तो मार्केट जंप करेगा अच्छे वाला। और अगर 3.6 परसेंट से, जैसा मैंने डिस्कस किया, 4.5 आता है, 4.1 आता है, तो मार्केट डंप करेगा। ये जो गैप है ना, ये गैप ज़्यादा है। अगर गैप थोड़ा होता है, 3.6 परसेंट एक्सपेक्टेड है, तो फिर से 3.7 परसेंट आता है या 3.5 परसेंट आता है कम, तो ज़्यादा कुछ मार्केट में नहीं रहेगा, न्यूट्रल रह सकता है मार्केट, ठीक है। गैप डिपेंड करता है, अगर नंबर का गैप अच्छा खासा है तो चाहे वो ऊपर की तरफ हो चाहे नीचे की तरफ, पंप और डंप भी फिर बड़े-बड़े दिखते हैं। तो 3.6 परसेंट से आज का cpi data कम आना चाहिए। जो भी आएगा सबसे पहले Telegram Channel पे आपको मिल जाएगा इवनिंग में। नेक्स्ट हम बात करेंगे बिटकॉइन ईटीएफ के बारे में। Bitcoin ETF in US Canada rank largest by BTC holdings. सबसे बड़ा कौन है बाय बीटीसी होल्डिंग, जिनके पास बिटकॉइन की होल्डिंग्स हैं। अगर हम देखें यहाँ तो CoinGecko rank ProShare bitcoin ETF as the largest bitcoin ETF by BTC holdings. तो ये जो बिटकॉइन प्रो शेयर का बिटकॉइन ईटीएफ है, और ProShare has thirty five thousand nine hundred and seventy bitcoin holdings, ठीक है, तो एक बहुत बड़ा नंबर है, पैंतीस हज़ार तो इनके पास बिटकॉइन है। नेक्स्ट अपडेट है यहाँ पे shiba इनु को लेके। Shibarium total block reaches 1.08 million, transactions approaches 3.4 million amid spike in user activity. ये नंबर ही बता रहे हैं कि किस तरह से शिबेरियम को पुश मिल रहा है। बहुत जगह Support मिल चुका है, बहुत जगह Support मिलना बाकी है। ब्लॉक की बात करूं मैं, टोटल ब्लॉक पहुंचने वाले हैं 1.08 मिलियन, ट्रांजैक्शंस हो चुके हैं 3.4 मिलियन, शिबेरियम नेटवर्क के ऊपर, और यूज़र एक्टिविटी भी कहीं ना कहीं बड़ी है शिबेरियम के ऊपर। तो शिबेरियम को एक अच्छा खासा पुश यहाँ पे मिल रहा है जो कि फ्यूचर के लिए अच्छा है Shiba Inu के। नेक्स्ट हम बात करेंगे क्रिप्टो डॉट कॉम की, और एक नई लिस्टिंग बिग टाइम की क्रिप्टो डॉट कॉम पे भी हो गई है। कल हमने डिस्कस किया था सिक्स एक्सचेंजेस पे ऑलरेडी आ चुका है और आते ही कुछ डंप भी प्राइस में देखने को मिला है, ठीक है। तो कैसा रहेगा आगे फ्यूचर ये तो टाइम बताएगा, लेकिन हाँ बहुत सारी एक्सचेंजेस लिस्ट ज़रूर कर रही हैं। हो सकता है Binance के ऊपर भी आ जाए ये कॉइन, जिस तरह से न्यूट्रॉन आया उसी तरह से बिग टाइम भी आ सकता है Binance के ऊपर। नेक्स्ट हम बात करेंगे यहाँ पे पैनकेक स्वैप की। पैनकेक स्वैप के फिर से टोकन बर्न हुआ है, केक जो कॉइन है, और pancake swap has burn 8.6 million cake जिनकी वैल्यू 10 मिलियन डॉलर की। और ये 8 मिलियन 7 मिलियन कितनी बार बर्न हो चुके हैं, बहुत सारी बर्निंग हो चुकी है और इसका इम्पैक्ट कहीं ना कहीं देर सवेर केक पे देखने को हमको मिलेगा। लास्ट एंड फाइनल में बात करेंगे top 10 blockchain by 30 day TVL growth. Top 10 ऐसी ब्लॉकचेन जिनकी टीवीएल के अंदर टोटल वैल्यू लॉक के अंदर बहुत अच्छी ग्रोथ हमको देखने को मिली है। और सुई की हमने रिसेंटली बात की थी, सबसे पहले वही है 101% तक की ग्रोथ आई है आ, किसके अंदर, सुई के अंदर। उसके बाद यहाँ पे अगर हम देखें तो बिल्कुल बहुत ज़बरदस्त ग्रोथ सबसे पहले सुई में, उसके बाद नंबर आता है कुजीरा का जो 76% तक की ग्रोथ देखी है। जेनेसिस 43%, कैंटो है 31%, लीनिया 26%, स्ट्राइड है 22%, फाइल कॉइन 21, पल्स चेन 20%, मैटिस 20% और ट्रॉन 20%। आप देखो पिछले ये सुई के लिए बहुत बड़े इंडिकेशन है कि पिछले कुछ महीने में अच्छी टीवीएल ग्रोथ हुई है, टीवीएल बढ़ा है सुई का, ठीक है। तो थोड़ा टीवीएल पे नज़र रखिए, सुई पे नज़र रखिएगा, क्योंकि जल्दी कुछ ना कुछ अच्छे फ्लक्चुएशन इस कॉइन में हमको देखने को मिल सकते हैं। आज की इस वीडियो को करते हैं यहीं पे एंड। किसी भी क्रिप्टो में आप इन्वेस्ट कर रहे हैं तो हमेशा अपनी रिसर्च करें, वो बहुत ज़रूरी होती है। और तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।